Hello YouTube ! कैसे हैं आप लोग ? दोस्तों आपन हुआ हैं बात करने वालों बहत ही important आप के बारे हैं इस एप की मंदद से 20 साल के आदमी को 40 साल के दिखाया जा सकते हैं अगर वो इंसान रो रहा है तो आप उसे हिस्ता वादी ना सकते हैं हाँ दोस्तों मैं बात कर रहा हूं face app के बारे में यह वही एप में जून 2019 में काफी जादा वाइरल हुआ था जिसको millions में लोगों ने install कहता लेकिन उसके जस्ट उस टाइम बाद काफी जादा controversy होगी जिसके बाद millions में ही लोगों ने इसे uninstall कर दिया था तो आफिर ऐसा तो यह दोस्तों रश्या के तुर बनाए गया है एक रश्यान कंपनी है wireless lab जिसने इस app को बनाया और यह बनाया कब गया है 2017 में है दोस्तों यह दो साल पुराना app है लेकिन अभी क्यों वाइरल हुआ एक्शली क्या है जब यह स्टार्ट अप में आया 2017 में तब भी इससे का बंद कर दिया गया था इसके बाद क्या हुआ 2019 में जब लोगों ने फोटो जी और शोशल वीडिया पर इसे अप्लोड करना स्टार्ट किया तो लोगों ने देखा देखी में क्या किया इससे जादा जादा एक्स्टॉल किया और वही चीज अपने आपको भी बुढ़ा ब फोटो में convert करके दिखाता है अब दोस्तों इसके बाद में बात करूँ ऐसा क्या हुआ जब लोग इतना enjoy कर रहे थे तो क्या हुआ कि इसे बंद करना पड़ गया तो basically दोस्तों हमें बताई कि कुछ में नए चीज आती है तो हमें तो चाहिए और हमारे problem क्या है कि हम चीज अपने हिसाब से यूज करें तो यह चीज किसी ने देखी रही और जिनोंने देखी उन्होंने controversy बना दी और controversy बनाने बाद सबने अपना phone उठाया और uninstall पे click किया और यह install होना शुरू हो गया तो यह थी दोस्तों इसके कहानी लेकिन इसके बाद जैसे की controversy बढ़ते गई बढ़ते गई और बढ़ते गई तो इसके CEO ने यह कहा कि हम आपकी कोई भी फोटो रश्या में नहीं भीज रहें यानि कि कोई भी आपकी privacy हम यूज नहीं कर रहें जिसके साथ उन्होंने apology की तो यह थी दोस्तों face app से related जानकारी आए और यह जो जानकारी आए होगी और य face app कहा से आया कैसे launch हुआ और कैसे अनिस्टाल हुआ तो दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो आपको पता ही का अगरना है लाइक करना है शेयर करना है और सब्सक्राइब बिटन को प्रेस करना है और बैल आइकन को जरूर तबाना है थांक यू